धाबा स्टाइल टेस्टी औने चटा के दार आशाक रोटला साथे खावानी तो बहुत मज़ा पड़ी जए एलो फ्रेंड्स आजेओ तमारी साथे शेयर करीज एकडम काठिया वड़ी धाबा स्टाइल लसनिया बटेटा नुशाक स्पाइसी चटा के दार आशाक रोटला साथे खावानी खूबस्ट टेस्टी आँ लसनिया बटेटा ना शाक माटे परफेक्ट लसनि पेच्ट केवीरी ते बनावी औने शाक माँ एकडम काठिया वड़ी धाबा स्टाइल मसालो केवीरी ते करो ते बदीज टिप साथे चाल रेसिपी शरू करिए नवी रेसिपी सिख्वा माटे नेहा कुक बुक गुजराती चैनल ने सब्सक्राइब करो अने साथे बेल आइकोन ने जरूर्थी दबाओ नवा रेसिपी वीडियो साथी पेला जोवा माटे साथी पहला चटा के दा लसन या बटेटानू शाक बना अमाटे मिया या दस नंग एटले लगबग 200 ग्राम जेटला नाना बटेटा लिधा छे चो तमारी पासे नाना बटेटा ना होई तो तमें मूटा बटेटाने बे भाग माँ डिवाइट करी ने शाक माटे लई शको छो हवे बटेटाने बाफ़ा माटे कुकर मा या में बे कप जेटलू पाणी राखेलू छे तेमा बटेटाने एड करी दईए हवे अरधी चमची जेटलू मीठू एड करी तेने बटेटा साथे मिक्स करी लई ये बटेटाने बाफ़ती वक्ते मीठू एड करवा थी तेनों स्वाध वधी जाए छे हवे कुकर नू धाकन बंद करी मीडियम गेस नी फ्लेम पर त्रोंड थी चार विसल करी लई ये त्रोंड थी चार विसल थाई गई छे अन्या आपणू कुकर पन ठरी गई उछे हवे तेने खोली लई ये तहमें जो ही शको चोके आपणा बटेटा एकदम सरस बफ आई गया छे बाफेला बटेटा ने टेस्टी बनाओ माटे पैन मां एक चमची जितलो तेल एड करिए हवे बाफेला बटेटा एड करी दढ़िए हवे अर्धी चम्ची जितलो चाट मसालो औने अर्धी चम्ची जितलो गरम मसालो एड करिए हवे बटेटा ने मसाला थी बराबर कोट करी लईए मसाला थी कोट थहला एकदम टेस्टी बटेटा ने एक बावुल मा काईधी लईए शाक माँ एड थती स्पाइसी लसं टमेटानी पेस्ट बना अमाटे म्याई या त्रोण सुका लाल मर्चा लिधा छे तेने गरम पाणी मां 30 मिनिट मांटे पलाड़ी बहिए सुका लाल मर्चाने पाणी मां पलाड़ वा थी तेनी तिखाश ओची थाई जाई छे 30 मिनिट थाई गई छेने तमें जोई शको छो कि आपड़ा मर्चा खुबत सरस्रीते पलड़ी गया छे हावे लसं टमेटानी पेस्ट बना अमाटे में मिक्स्चर जार मां 12 पंदान नंग लसं नी कड़ी एक इच आदूनों टुकडों पलाड़ेला सुका लाल मर्चा एक मीडियम साइज ना टमेटाना में नाना पीस करी लिदा छे तेने एड करी दई हावे मसाला मां बे चमची धना जीरू पाउडर एक चमची जीरू तमें जीरू नी जगिया एसेकेला जीरानों पाउडर प पेस्ट ग्राइंड करवा मांटे जहरा पन पाणिनों उप्योग नथी करवानू हावे बद्धी जवस्तूने ग्राइंड करी लई है अपना शाक मांटे एक दम स्वादिस्ट लसंटमेटानी पेस्ट तयार थे गई छे हावे शाक मनाव मांटे पैन मां चार चमची जेट प्रमाण वधारे होई छे पन जो तमने तेल ना भावतु हो एतो तमे तेने ओच्छू पन करी शको छो अपनु तेल गरम थाए एक मीडियम साइज नी डुंगडी ना में आरीते जीना पीस करी लिदा छे तेने एड करी दई आने डुंगडी ने तेल मां सारी रिते स्वा अवे लसंट अमेटानी पेस्ट ने अपने तेल मां सारी रिते सातड़वानी छे लगबग 2-3 मिनिट जेवु थाही कियो छे ने तमे जोई शको छो कि अपनी लसंट अमेटानी पेस्ट खूबत सरस रिते सतड़ाई गई छे अने तेमा थी तेल पन छुट्टू पढ़व अने चमचाने आ रिते सतत धलावता रहिए छे थी दई ग्रेवी साथे एकदम सरस भड़ी जए दई थी आपनी शाकनी ग्रेवी ने एकदम रीच फ्लेवर अने टेस्ट आवे छे तमे जोई शको छो कि दई ग्रेवी मां खूबत सरस रिते मिक्स थाई ग्यू छे अने ग् अने तेने ग्रेवी साथे मिक्स करी लहिए अपड़ा बटेटा ग्रेवी थी खूबत सरस रिते कोट थाई ग्या छे हवे आ समये वन फूर्थ का अपजेटलू पाणी आड करी दई अने तेने पण मिक्स करी लहिए हवे धाकन धाकी ने धीमा गेस नी फ्लेम पर शाक ने त्रणथी चार मिनिट में टेक कूप करी लहिए छे थी ग्रेवी नी फ्लेवर बटेटा मां खूबत सरस भड़ी जए त्रणथी चार मिनिट थाई गए छे हवे धाकन खोली लहिए वाउ जोत्ताज मोडामा पाणी आवी जए एवु एकदम चटा के दार बईनू छेने आपनू शाक हवे शाकने कोथमी ना पान वड़ेक गार्निश करी लहिए अने तेने गर्मा गरम साव करी लहिए तो एकदम परफेक्ट रीत थी काठिया वड़ी धाबा स्टाई लसाणिया बटेटानू शाक जो तमें एक वार बनाऊशो तो वारम वार बनानू मन्था से जो तमने मारी आजनी रेसिपी गमी होए तो मने कमेंट सेक्शन मा जरूर ठीके जो साथे मारा वीडियो ने लाइक और फ्रेंड्स मा शेयर कर जो और मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानू ना भूल शो तो फरी मड़ी एक नवी रेसिपी साथ